Hello hello everyone, welcome to CCA ACADEMY. CCA ACADEMY के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत। अब हम शुरुआत करेंगे अक्टूबर मंथ के करंट अफेयर के से। तो शुरू करते हैं आज के कोट से। उपलब्धि एक ऐसी चीज़ है जो व्यक्ति का सम्मान और आत्मविश्वास बढ़ाती है। असफलताओं से सफलता को विकास करने की कोशिश कीजिए। निराशा और असफलता सफलता की दो निश्चित सीढ़ियाँ होती हैं। यानी अगर आपको कहीं से फेलियर मिलता है, उस फेलियर की वजह से ही आप सक्सेस के रास्ते पर चल पाएंगे। शुरुआत करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, recently what has been the number of billionaires whose net worth is more than 2000 billion dollar. हाल ही में ऐसे अरबपतियों की संख्या कितनी हो गई है जिनकी नेटवर्थ 200 अरब डॉलर से ज़्यादा है? तो ऐसे 4 अरबपति हैं। Second question, recently who has started the initiative dust free Delhi to deal with air pollution in Delhi? हाल ही में दिल्ली में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए शुरू की गई नई पहल धूल मुक्ति दिल्ली किसके द्वारा शुरू की गई है? तो ये किया गया लेफ्टिनेंट गवर्नर विनय कुमार सक्सेना के द्वारा। Third question, to which country is 100% of electricity generated from Adani's power Godda power plant exported? Adani power के गोडा स्थित पावर प्लांट से बनने वाली 100% बिजली किस देश को निर्यात की जाती है? तो वो बांग्लादेश के लिए। Fourth question, where has the Global Food Regulators Summit 2024 been organized by the Food Safety Standards Authority of India FSSAI recently? हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण FSSAI द्वारा वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया दिल्ली में। Fifth question, where recently have laws been made to ban the use of smartphones by student? हाल ही में कहाँ विद्यार्थियों के स्मार्टफोन के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाए जाने संबंधी कानून बनाए गए हैं? तो ये बनाया गया है जी कैलिफोर्निया में। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। Sixth question, which state government has recently implemented property damage to persons with disability act? हाल ही में संपत्ति क्षति विकलांग अधिनियम किस राज्य सरकार ने लागू किया है? तो ये किया गया जी उत्तराखंड के द्वारा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Seventh question, which country is at the top position according to the Asia Power Index report? Asia power सूचकांक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश शीर्ष स्थान शीर्ष स्थान पर है? तो ये है जी अमेरिका। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। Eight question, Indian Institute of Technology IIT and which organisation have jointly developed a bullet proof jacket called Abhed?
भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान आईआईटी और किस संगठन ने मिलकर अभेद नामक बुलेट प्रूफ जैकेट विकास की है? तो ये डीआरडीओ के द्वारा defence research and development organisation. Ninth question, according to the recent report, in which state of India have the highest number of cases of atrocities against scheduled caste and scheduled tribe been registered? हाल ही की रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के खिलाफ अत्याचार के सबसे अधिक मामले भारत के किस राज्य में दर्ज हुए हैं? तो ये हुए हैं जी उत्तर प्रदेश में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Tenth question, where has India's first CO2 to methanol plant plant launched recently? हाल ही में कहाँ भारत का पहला CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड से मेथेनॉल प्लांट पायलट प्लांट बनाने लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया जी पुणे में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। On which date is World Rabies Day celebrated every year? प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 28 सितंबर को। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twelve question, where was the eighth water week 2024 organised recently? हाल ही में आठवें जल सप्ताह 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है? ये हुआ न्यू दिल्ली में। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। On which of the following does NPS Vatsalya Yojana focus? निम्नलिखित में से एनपीएस वात्सल्य योजना किस पर केंद्रित है? तो ये चिल्ड्रन पर है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Fourteen question, which country has emerged as the largest importer of arms from India in the last four year? कौन सा देश पिछले चार वर्षों में भारत से हथियारों का सबसे बड़ा आयातक बनकर उभरा है? तो ये है जी अर्मेनिया। ठीक है जी, अर्मेनिया से को जो है भारत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा आर्म्स यानी हथियार इंपोर्ट करता है अर्मेनिया। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Fifteen question, recently French President Emmanuel Macron has supported India's permanent membership in UNSC. How many countries are currently permanent members in it? हाल ही में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने यूएनएससी में भारत की स्थायी सदस्य का समर्थन किया है। वर्तमान में इसमें इसके कितने देश स्थायी सदस्य हैं? तो पाँच स्थायी सदस्य हैं। अब भारत भी परमानेंट मेंबर बन चुका है, छह स्थायी सदस्य हो चुके हैं। Sixteen question, What is India's position in the annual Asia Power Index released by an Australian think tank?
ऑस्ट्रेलिया थिंक टैंक द्वारा जारी वार्षिक एशिया पावर इंडेक्स में भारत किस स्थान पर है? तो थर्ड रैंक पर है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Seventeen question, recently the Supreme Court has taken cognizance of the comment of which High Court judge and said that no person can tell call any area of India is Pakistan. हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने किस उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की टिप्पणी को संज्ञान में लिया है और कहा है कि कोई भी व्यक्ति भारत के किसी भी क्षेत्र को पाकिस्तान नहीं कह सकता है? तो ये कर्नाटका हाई कोर्ट का ये फैसला था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉग्नाइज किया है, रिकॉग्नाइज किया है। 18 question, recently Mastercard and which bank has launched My Biz credit card. हाल ही में मास्टर कार्ड और किस बैंक ने मिलकर my Biz credit card launch किया है? तो ये किया गया है जी एक्सिस बैंक। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 19 question, where has the 79th United Nation General Assembly been held recently? हाल ही में सेवेंटी नाइन्थ संयुक्त राष्ट्र महासभा कहाँ आयोजित की गई? तो न्यूयॉर्क में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twentieth question, on which date is World Tourism Day celebrated every year? प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 27 सितंबर को। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Russia and which country have started naval exercise Weiwu Interaction 2024 in the Sea of Japan? रूस और किस देश ने जापान सागर में नौसैनिक अभ्यास वेइवू इंटरेक्शन 2024 शुरू किया है? तो ये चाइना और रशिया के द्वारा मिलकर। Twenty second question, recently where has Union Textile Minister Giriraj Singh inaugurated the Eri Sericulture Promotion Project? हाल ही में केंद्रीय वस्त्र मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा एरी रेशम उत्पादन प्रचार परियोजना का उद्घाटन किया है? तो ये किया गया गुजरात में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty third question, where the Indian Arts Festival 2024 be inaugurated by President Draupadi Murmu? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा भारतीय कला महोत्सव 2024 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये किया गया हैदराबाद में। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चौबीसवां question, recently who has dedicated three Padam Rudra super computer developed in country? हाल ही में किसने देश में विकसित तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर राष्ट्र को समर्पित किए हैं? तो ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty fifth question, recently which country has signed an international agreement for the conservation of marine biodiversity? हाल ही में किस देश ने समुद्री जैव विविधता के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये इंडिया के द्वारा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
Twenty six question, on which date is World Environmental Health Day celebrated every year? प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 26 सितंबर को। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty seventh question, where will the fifty fifth edition of International Film Festival of India be held? तो ये हुआ गोवा में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty eighth question, where was the forty first Indian Coast Guard Commander Conference inaugurated recently? हाल ही में इकतालीसवें भारतीय तट रक्षक कमांडर सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये किया गया न्यू दिल्ली में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty ninth question, recently in which state has the Mankadiya community been declared the sixth tribal group to have residential rights on the forest? हाल ही में किस राज्य में मकड़िया मकड़िया समुदाय को वनों पर निवास अधिकार करने वाला छठा आदिवासी समूह घोषित किया है? तो ये उड़ीसा में। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। Thirtieth question, where has the commemorative coin on the occasion of Platinum Jubilee of Central Silk Board CBS been unveiled recently? हाल ही में कहाँ केंद्रीय रेशम बोर्ड सीबीएस की प्लेटिनियम जयंती के अवसर पर स्मारक सिक्के का अनावरण हुआ है? तो ये हुआ मैसूर में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर हमने तीस क्वेश्चन करंट अफेयर के डिस्कस किए हैं। आई होप आपको ये सीरीज अच्छी लग रही होगी। कोई भी डाउट या कोई भी क्वेरी हो किसी भी बैच के रिगार्डिंग या किसी भी वीडियो के रिगार्डिंग, तो आप जो है अकेडमी के दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you, thank you so much for watching this video.